Welcome to exam time. आज है 10 अप्रैल 2020 और 10 अप्रैल 2020 से करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं वे सभी क्वेश्चंस आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का प्रश्न। आज का प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने भारत को पीपीई किट प्रदान करने की घोषणा की है? इसका सही जवाब है चीन। तो चीन ने भारत को एक लाख सत्तर हज़ार, ये पीपीई किट होता है, इसके बारे में जानिए आप। इसमें क्या क्या आते हैं? इसमें दस्ताने आते हैं, उसके बाद गाउन आते हैं, hand cover, shoe cover, mask, face shield, goggles, ये सभी चीज़ इसमें आते हैं जो कि चीन ने भारत को देने की घोषणा की है। इसे क्या कहा जाता है? पीपीई किट कहा जाता है। ये क्यों, क्यों घोषणा की गई है? तो कोरोना वायरस के बढ़ते हुए खतरे को देखते हुए। इसका इसके बाद अब बात आई यहाँ पर चीन की। तो चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चीन के प्रेसिडेंट कौन है? सी जिनपिंग। सी जिनपिंग। चीन की मुद्रा क्या है? रॉनमिनबी, रॉनमिनबी। और चीन की अभी जनसंख्या कितनी है? यानी कि 2017 की जनगणना के मुताबिक अगर बात की जाए तो चीन की ज, आ, कुल जनसंख्या है 1.386। अब यहाँ पे आप फोटो में देखिए, ये है चीन के प्रेसिडेंट सी जिनपिंग, सी जिनपिंग, और ये है चीन का मैप। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना वायरस महामारी के समाधान के लिए केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय एम एच डी आर और ए आई सी टी ई के इनोवेशन सेल द्वारा छात्रों के लिए कौन सा ऑनलाइन चैलेंज लॉन्च किया गया? इसका सही जवाब है समाधान चैलेंज। तो सबसे पहली बात है कि ये समाधान चैलेंज क्या है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जानेंगे। तो यह जो चैलेंज है कोरोना को मात देने हेतु चलाया जा रहा है। अब बात आई एम एच डी आर की। तो एम एच डी आर क्या है, इसकी फुल फॉर्म को याद रखनी है, ministry of human resources development, Hindi में मानव संसाधन विकास मंत्रालय। और इसमें एक और बात आई है, ए आई सी टी ई, इसका फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है, all India council for technical education, all India council for technical education. तो बात आई एम एच डी आर की, तो सबसे पहले एम एच डी आर के बारे में जानेंगे। इसकी स्थापना कब हुई थी? 26 सितंबर 1985 को इसकी स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। कहाँ है? नई दिल्ली में। और अभी वर्तमान में M H R D minister कौन है? डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। कौन है? डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। तो इतने क्वेश्चंस एम एच डी आर से बन सकते थे। अब हम लोग आते हैं ए आई सी टी ई पर। तो ए आई सी टी से क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं ये आपको याद रखना है। All India Council for Technical Education, ये इसका फुल फॉर्म है। ए आई सी टी का स्थापना कब हुई थी? नवंबर 1945 में। इसके अध्यक्ष कौन है? अनिल सहस्त्र बुद्धि। अनिल सहस्त्र बुद्धि। तो इतने क्वेश्चंस इस क्वेश्चन से बन सकते थे। और आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, यह है कौन है ये? डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना महामारी के कारण किस देश में 6 मई 2020 तक आपातकाल की घोषणा की गई है? तो इसका सही जवाब है जापान। जापान में 6 मई 2020 तक आपातकाल लगा दिया गया है। और जापान की कैपिटल कहाँ है? जापान की कैपिटल है टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? तो जापानी येन। जापानी येन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है। और जापान के पीएम कौन है? शिंजो अबे। शिंजो अबे। इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये हैं जापान के पीएम शिंजो अबे। एक और क्वेश्चन यहाँ से अक्सर पूछे जाते हैं, वो आपको याद रखना है। जापान की संसद का क्या नाम है? तो डायट। जापान की संसद का क्या नाम है? डायट। और आप यहाँ पे जापान को मैप में देख सकते हैं, ये है जापान। इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए किस प्लान को लॉन्च किया है? तो आपको जवाब देना है किस प्लान को लॉन्च किया है। इसका सही जवाब है five T plan, five T. अब ये फाइव टी प्लान क्या है? तो ये दक्षिण कोरिया की तर्ज पर प्लान लॉन्च किया गया है। ये सबसे पहले दक्षिण कोरिया ने फाइव टी प्लान को लॉन्च किया था। और इस प्लान में है क्या? इस प्लान में testing, treatment, team work, tracing, tracking, ये सभी चीज़ का उपयोग होता है ताकि कोरोना वायरस से लड़ने में जो है मदद मिल सके। और इसके तहत फाइव टी प्लान के तहत आपको याद रखना है कि एक लाख लोगों की रैपिड टेस्टिंग होगी। कितने लोगों की? एक लाख लोगों की रैपिड टेस्टिंग होगी। अब बात आई दिल्ली की, तो दिल्ली के सीएम कौन है?
अरविंद केजरीवाल। आप यहाँ देख सकते हैं, ये हैं अरविंद केजरीवाल। और आपको याद रखना है कि दिल्ली जो है केंद्र शासित प्रदेश है। दिल्ली में कुछ आकर्षक स्थल हैं, उनमें से कुछ मैं बोल रहा हूँ, आपको याद रखना है। लाल किला, कुतुब मीनार, इंडिया गेट, ये सारे के सारे जो आकर्षक स्थल हैं वो दिल्ली में स्थित हैं। और इस बार केजरीवाल ने 70 में से बासठ सीटों पर जीत हासिल की है, ये भी बात आपको याद रखना है। तो इससे इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। और अरविंद केजरीवाल किस पार्टी से हैं? आम आदमी पार्टी से हैं। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस सोशल नेटवर्क ने अग्रेषित संदेशों को साझा करने की एक लिमिट चैट तक सीमित कर दिया है? यानी कि कहने का अर्थ है कि ये ऐसा सोशल नेटवर्क है जिन्होंने अभी हाल ही में लिमिट कर दिया है। क्या लिमिट किया है? कि आप एक बार में एक से अधिक व्यक्ति को एसएमएस यानी कि चैट सेंड नहीं कर सकते हैं। ये अभी किसने किया है? ये व्हाट्सएप ने किया है। हो सकता है कि ये अभी तक अपडेट नहीं किया गया, बस आने वाले दिनों में ऐसा होने वाला है। तो ऐसा किया क्यों गया है, अब ये बात याद रखना है। यह कदम गलत सूचनाओं को और गलत खबरों को लगाम लगाने हेतु किया गया है। आप सभी जानते हैं कि गलत खबरें आजकल बहुत ज़्यादा वायरल होती है, तो इस पर लगाम लगाने के लिए अभी अभी व्हाट्सएप ने यह कदम उठाया है। अब बात आई व्हाट्सएप की। व्हाट्सएप की शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी 3 मई 2009 को। और व्हाट्सएप के सीईओ कौन है अभी वर्तमान में? तो क्रिस डेनियल्स। क्रिस डेनियल्स ये वर्तमान में अभी व्हाट्सएप के सीईओ हैं। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में H L L life care limited द्वारा कोविड नाइन्टीन के लिए विकसित तीव्र एंटीबॉडी निदान किट का ब्रांड नाम क्या है? तो इसका ब्रांड नाम है मैकश्योर। क्या है? मैकश्योर। अब बात रही कि ये है क्या, मैकश्योर है क्या? ये एक प्रकार की जांच किट है। ये एक प्रकार की जांच किट है। अभी जो कोरोना वायरस का प्रकोप पूरे विश्व में फैला हुआ है, इसको देखते हुए इस किट का क्या नाम रखा गया है? मैकश्योर। और मैकश्योर नाम क्यों रखा गया है कि इस किट की मदद से जो है आ, मरीज के नमूने से 15 से 20 मिनट में मात्र परिणाम प्राप्त किया जा सकेगा कि वो पॉजिटिव है अथवा निगेटिव है। एक प्रकार की जांच किट है। उसके बाद अब बात आई एच एल एल की। तो एच एल एल क्या होता है? ये भारतीय स्वास्थ्य सेवा उत्पादक कंपनी है, यानी स्वास्थ्य सेवाओं से जुड़े हुए जितने भी उत्पाद होते हैं ये उसको तैयार करती है। और ये है कहाँ पर? यह केरल के तिरुवनंतपुरम में स्थित है। आपको याद रखना, यह केरल के तिरुवनंतपुरम में स्थित है। और एच एल एल की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1966 में, 1966 में। और चेयरमैन सह निदेशक इसके कौन है? तो के बी गर्ग, के बी गर्ग इसके कौन है? चेयरमैन सह निदेशक। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की एनएसओ ग्रुप ने कोरोना वायरस के प्रसार की निगरानी हेतु एक सॉफ्टवेयर की परीक्षण की जानकारी दी है? तो अभी-अभी इजराइल के एनएसओ ग्रुप ने एक सॉफ्टवेयर के परीक्षण की जानकारी दी है जो कि कोरोना वायरस के प्रसार की निगरानी करेगा। तो किसने की है? इजराइल ने। और उस देश की किसने? एनएसओ ने। अब यहाँ से क्या-क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उसको देखते हैं। तो यह सूचना एनएसओ समूह के कार्यकारी अधिकारी द्वारा दी गई है। सबसे पहली बात, यह कोरोना वायरस के संक्रमण की निगरानी के लिए तैयार की गई है। ये जो सॉफ्टवेयर है निगरानी के लिए तैयार की गई है, जिसका परीक्षण अभी-अभी हुआ है। अब बात आई यहाँ पर एनएसओ की। तो एनएसओ का फुल फॉर्म क्या आपको याद रखना है। इसका फुल फॉर्म होता है national statistical office, national sorry national statistical office, यानी कि राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2005 में। कब हुई थी? 2005 में। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। कहाँ है? नई दिल्ली में। एनएसओ के कार्यपालक कौन है अभी फिलहाल में? इसके कार्यपालक हैं राधा विनोद बर्मन। कौन है? राधा विनोद बर्मन। तो इतने क्वेश्चन एनएसओ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सबसे पुराना और व्यापक रूप से मनाया जाने वाला त्योहार करागा को रद्द कर दिया है? इसका सही जवाब है कर्नाटका। कर्नाटक सरकार ने अभी-अभी करादा त्योहार को कोरोना वायरस के मद्देनजर रद्द कर दिया गया है। अब बात आई करागा की, तो करागा जो है कर्नाटक में मनाने वाला एक प्रसिद्ध त्योहार है जो कि देवी शक्ति के सम्मान में मनाया जाता है। किसके सम्मान में? देवी शक्ति के सम्मान में। यह त्योहार बेंगलोर के प्रसिद्ध एक मंदिर है, आपको याद रखना है, धर्म राय स्वामी मंदिर, धर्मराय स्वामी मंदिर, यहीं पे यह त्यौहार आयोजित किया जाता है और इसे अभी-अभी कोरोना वायरस के मद्देनज़र जो है इस त्यौहार को रद्द कर दिया गया है। अब बात आई कर्नाटक की, तो कर्नाटक के बारे में जानेंगे। कैपिटल इसकी कहाँ है? बेंगलुरु में। कैपिटल कहाँ है? बेंगलुरु में। इसके सीएम कौन है? B S Yediyurappa. B S, ये आपको पिक्चर में दिख रहे होंगे, ये है बी एस येदियुरप्पा जो यहाँ के सीएम है। यहाँ के गवर्नर कौन है? वजुभाई वाला, वजुभाई वाला। और यहाँ की आधिकारिक भाषा क्या है? यहाँ की आधिकारिक भाषा है कन्नड़। और मुख्य पुष्प यहाँ की क्या है? तो यहाँ की मुख्य पुष्प है कमल। तो इतने क्वेश्चंस जो है करागा और कर्नाटक से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन से लड़ने के विचारों को आमंत्रित करने के लिए समाधान चुनौती यानी कि चैलेंज की शुरुआत की गई है। तो किसके द्वारा की गई है? एम एच आर डी के द्वारा। एम एच आर डी के बारे में मैंने अभी अभी बताया था। इससे पहले आप जान लीजिए समाधान चुनौती क्या है। तो समाधान चुनौती क्या है? तो यह चुनौती कोरोना वायरस महामारी को इसी प्रकार की अन्य आपदाओं, चाहे कोरोना वायरस हो या इससे जुड़ी हुई अन्य कोई आपदा हो, इसका त्वरित समाधान करने की क्षमता का परीक्षण करने के लिए एक ऑनलाइन चैलेंज है। क्या है? एक ऑनलाइन चैलेंज है। और होता क्या है इसमें कि इस चैनल में, इस चैलेंज में भाग लेने वाले जो भी छात्र होंगे उसे तेजी से यानी कि त्वरित समाधान हेतु उपाय को खोजेंगे और उसे विकसित भी करेंगे। तो ये होता है ऑनलाइन चैलेंज, जिसे नाम क्या दिया गया? समाधान चुनौती। अब बात आई एम एच आर डी की, जिसकी अभी अभी मैंने चर्चा की थी। तो एम एच आर डी का full form ministry of human resources and development. इसकी स्थापना कब हुई थी? 26 सितंबर 1985। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। M H D R minister कौन है अभी तक? अभी तो M H R D minister है डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। रमेश पोखरियाल निशंक। इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। और ये हैं रमेश पोखरियाल निशंक। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने प्रत्येक संभाग के मुख्यालयों में कोविड नाइन्टीन परीक्षण प्रयोगशाला स्थापित करने की घोषणा की है? इसका सही जवाब है उत्तर प्रदेश में। तो राज्य के सभी प्रत्येक जो पचहत्तर जिले होंगे उत्तर प्रदेश में, उनमें संग्रह केंद्र शुरू करने में जहाँ तक बात की जाए तो वहाँ की सरकार को कामयाबी मिली है। तो कहाँ की सरकार को? उत्तर प्रदेश की सरकार को। तो यहाँ पे एक प्रयोगशाला स्थापित करने की घोषणा की गई है। चूँकि एक काम में कामयाबी मिली है तो यहाँ पे एक प्रयोगशाला अब घोषित की जाएगी। तो कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। अब बात आई उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश की कैपिटल कहाँ है? उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ। यहाँ के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ। यहाँ के गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। आप यहाँ पिक्चर में योगी आदित्यनाथ को देख सकते हैं। यह है योगी आदित्यनाथ जो कि उत्तर प्रदेश के सीएम है। गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। कौन है? आनंदीबेन पटेल। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है वित्त पोषण, यानी कि हाल ही में किसने डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को दिए जाने वाले वित्त पोषण पर रोक लगा दी है। तो सबसे पहली बात कि ये अमेरिका ने रोक लगाई है। अब बात आई कि वित्त पोषण क्या होता है। तो वित्त पोषण क्या होता है? डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन को संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा बड़ी मात्रा में धनराशि दी जाती थी। अमेरिका के द्वारा डब्ल्यू एच ओ को बड़ी मात्रा में धनराशि दी जाती थी और इसे ही कहा जाता था वित्त पोषण। लेकिन अब यह वित्त पोषण अमेरिका ने डब्ल्यू एच ओ को देने से साफ मना कर दिया है। इसका क्या कारण है? कि इसका कारण है कि अमेरिका का डब्ल्यू एच ओ पर आरोप है कि वह कोरोना महामारी के दौरान केवल चीन पर, केवल चाइना पर केंद्रित रहा है, यानी और किसी की परेशानी उसे नहीं दिखाई दे रही है। ये आरोप है अमेरिका का। और अमेरिका ने यह भी कहते हुए, अमेरिका ने यह भी कहते हुए आरोप लगाया है कि डब्ल्यू एच ओ चीन की राजनीतिक कठपुतली बन चुका है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन पे आरोप लगाया गया अमेरिका के द्वारा कि वह चीन की जो है राजनीतिक कठपुतली। आप मैप में अमेरिका चीन को देख सकते हैं।
अब बात आई यहाँ पर अमेरिका की। तो अमेरिका की कैपिटल क्या है? वाशिंगटन डीसी में। वाशिंगटन डीसी में प्रेसिडेंट वहाँ पे कौन है? Donald Trump. Donald Trump. अब बात आई चीन की। तो जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन हैं उन्हें मैं इसी वक्त बोल देता हूं ताकि आपको माइंड में क्लिक कर जाए, माइंड में आ जाए। तो चीन की, तो चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चीन की कैपिटल है बीजिंग। यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? शी जिनपिंग। शी जिनपिंग। और यहाँ पे एक और है डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसके बारे में भी जानते हैं। तो W H O world health organisation की स्थापना कब हुई थी? 7 अप्रैल 1948 को। इसका मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। डब्ल्यू एच ओ के हेड कौन है? टेड्रोस अधनोम। टेड्रोस अधनोम यह कौन है? डब्ल्यू एच ओ के हेड है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग आज के प्रश्न पर। तो हमारा आज का प्रश्न है और इस प्रश्न का जवाब आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना है। और इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए आज के प्रश्न पे चलते हैं। तो आज का प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी पत्रकार का न्यूयॉर्क में कोविड नाइन्टीन की वजह से निधन हो गया है? इसका सही जवाब आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।